नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर और आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये खबर भी समाज से ही जुड़ी है और संबंधित है आर्मी रिक्रूटमेंट रैली के इंतजार कर रहे युवाओं से। आप दर्शकों के लिए मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों ने Chaupal Samachar पर जो भरोसा किया है, आप लोगों ने जो प्यार दिया है, आप इससे जुड़े हुए हैं, हम इसके सबसे पहले आभारी हैं। और आपसे हम ये कहना चाहते हैं कि देखिए, आर्मी भर्ती रैली को लेकर जिस तरह से माहौल बनाए जा रहे हैं, जिस तरह से सूचनाएं आ रही है, Chaupal Samachar ऑथेंटिक जानकारी, सीधी-सीधी जानकारी आप तक पहुंचाने का प्रयास करता है। और आज भी हम आपको एक लफ्ज में, एक लाइन में कहेंगे, बगैर समय गवाए हुए, कि अभी तक भी कोई सूचना, ऑथेंटिक जानकारी खासकर अभ्यर्थियों के लिए नहीं आई है। अब रही बात टीओडी की, अब रही बात एग्जाम की, या होगी बात की किस प्रकार से भर्ती प्रक्रिया चलेगी, तो देखिए ये सारी जानकारी अभी अभ्यर्थियों के लिए नहीं है। अभ्यर्थियों के लिए जानकारी का मतलब, अभ्यर्थियों के लिए जानकारी का मतलब है कि जब भी कोई सूचना फाइनलाइज हो जाती है, उस सूचना के रेस्पेक्ट में कोई ना कोई नोटिफिकेशन जारी होता है, फिर उसके बाद अभ्यर्थियों के लिए वो चीज़ लागू होता है। अभी बहुत ही चिंताजनक विषय है कि वर्षों बीत रहे हैं और आर्मी भर्ती रैली नहीं हो रही है। और ये चूंकि भारतीय सेना की बात है, मैं बार-बार कहता हूं और मुझे भरोसा है, आज भी मुझे भरोसा है मामला क्या है, किस तरह की बातें चल रही है, चूंकि ये देश स्तर की बात है और देश के बड़े ही सेंसिटिव बिंदु पर बात हो रही है, ये आर्मी की बात है। इसको लेकर कहीं से भी कोई बाहरी व्यक्ति, हम आप इसमें दखलंदाजी नहीं कर सकते हैं। बहुत लिमिटेड स्कोप है जहां पर आप पता कर पाएंगे, बहुत ही लिमिटेड लोग हैं जो आपसे बात कर पाते हैं, क्योंकि ये बहुत ही कॉन्फिडेंशियल और बहुत ही सीक्रेट मैटर है और देश की सुरक्षा का सवाल है। तो इसको लेकर सूचनाएं बहुत कम मिलती है और जो भी सूचना ऑथेंटिक मिलती है Chaupal Samachar में हम आपको प्रकाशित कर बता देते हैं। यह आपको पहले से भरोसा है। आज भी हम प्रयास करते रहते हैं कि जब भी कोई सूचना आती है तो हम आपको बताते रहें। हमने बीच में लगातार दो तीन दिन वीडियो भी बना दिया था, लेकिन मैंने देखा कि कोई सूचना आ ही नहीं रही है, तो बच्चों का समय जो बर्बाद हो, अभ्यर्थियों का समय जो बर्बाद हो, ये उचित नहीं है। तो मैं कहना चाहूँगा कि जितने भी हमारे दर्शक हैं, आज तक Chaupal Samachar में बहुत समय तक वीडियो आपने नहीं देखा है, तो इसके लिए हम जवाबदेह हम नहीं कहते हमारी टीम को, चूँकि हमारी टीम तो हर समय आपके बारे में सोचती रहती है, हर समय हमारे जब आपके बारे में सर्च करती रहती है, लेकिन कोई सूचना ही नहीं है। अब उसको लेकर वीडियो बनाकर अगर आपका समय 10-10 मिनट का समय भी अगर 100 बच्चों का जाता है, कितने 100 मिनट के हमारे देश की बर्बादी है। एक बच्चे जो हमारे देश के लिए जो अभी मेहनत कर सकते हैं, उस 10 मिनट में कुछ और बेहतर कर सकते हैं, उनके लिए वो बर्बाद हो जाएगा समय और उस वीडियो में उलझ कर रह जाएंगे। इसीलिए Chaupal Samachar में ऐसे किसी भी प्रकार के वीडियो को हम लोग नहीं दिखाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है, मैं बार-बार कहना चाहता हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोगों ने नज़र इस पर से हटा दिया है और इसको लेकर हम कोई बात नहीं करते हैं, ऐसी बात नहीं है। मेरी नज़र वो हर बातों पर है, मेरी नज़र वो हर एक्टिविटी पर है जो हमारे देश हित की है और हमारे अभ्यर्थियों, हमारे बच्चे आर्मी भर्ती रैली को लेकर जितने लोग तैयारी करते हैं उसके हित की है, उसको लेकर हम नज़र बना कर रखे हुए हैं। आप फोन करते हैं, हमारी टीम से संपर्क करते हैं, सीधे-सीधे आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। आपका नंबर जो डिस्प्ले कर रहा है ना, ये नंबर आप मुझे कॉल कर बात कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा, इसका गलत इस्तेमाल, बेवजह इस्तेमाल ना करें, समय का अभाव हो जाता है। जब आप मुझे कॉल करते हैं, अच्छा लगता है कि आपने कॉल किया, लेकिन उस समय कोई ऑथेंटिक सूचना है ही नहीं और उसको लेकर आप अगर मेरे से बार-बार सवाल पूछेंगे, बहुत सारे लोग पूछेंगे, तो ये उचित बात नहीं है। समय का आप भी ख्याल रखें, हम भी ख्याल रखते हैं, हम लोग मिलकर देश हित के लिए बेहतर काम कर रहे हैं, तो इसको लेकर सब लोग जरूर ध्यान रखें कि एक दूसरे को सहयोग करें, परेशान नहीं। अब रही एक बात, लोग बार-बार आपको बरगला रहे हैं, बार-बार आपको किसी न किसी गलत फहमी का शिकार बना रहे हैं, किसी न किसी अफवाह र्यूमर के बीच में आपको उलझा रहे हैं, तो ये आपकी जवाबदेही बनती है कि आप ऐसी सूचनाओं से दूर रहें। मैं बार-बार आपको कहना चाहता हूं, ऐसी सूचनाओं से दूर रहें। आप एक बात बताओ, पुरानी कहावत है कि जो दूध का जला होता है वो छाछ को भी फूंक फूंक कर पीता है। तो ऐसे चैनल जिससे आपको कहीं से भी सूचनाएं गलत मिली हो तो वो आपका जवाबदेही बनता है, आप उसके साथ क्या है, कैसे उसके साथ जुड़ा रहना है, कैसे नहीं रहना है। अगर आप इसको एंटरटेनमेंट के रूप में ले रहे हैं तो आपकी अच्छी बात है, लेकिन अगर सूचना की बात करें तो ऑथेंटिक सोर्स, ऑथेंटिक सोर्स पर आप भरोसा करें और उसी के साथ जुड़े। मैं यही कहने के लिए आज तक अभी आया हूं आपके सामने और ये बात आपके सामने रख रहा हूं। ऐसे मेरे साथ अभी भी, अभी भी मैंने ज्वाइन आर्मी को देखा है, प्रत्येक दिन हमारी टीम देखती है, समाचार चैनलों को देखती है, सोशल media को एक्सप्लोर करती है और कोई भी सूचना आती है तो उसको हम फाइनलाइज करने का, उसको देखने का, समझने का प्रयास करते हैं और जब वो ऑथेंटिक नहीं नज़र आती है तो उसको लेकर कोई वीडियो हम लोग नहीं बनाते हैं, क्योंकि समय के बहुत ही बेहतर, अ, महत्व को हम लोग समझ रहे हैं और आप भी ऐसे समझते होंगे। एक बात और है, अभी जो कैंपेन चलाया जा रहा था, एक कैंपेन जो Twitter के माध्यम से आप लोगों ने चलाया, बहुत ही बेहतर रहा, ट्रेंडिंग पर रहा और उस समय Chaupal Samachar के माध्यम से हम लोगों ने आप लोगों को जोड़ने का प्रयास किया था। अब उसके बाद की जो स्थिति आई, जितनी भी रैलियां हुई है, जिस तरह से प्रदर्शन की बातें चल रही है, इधर उधर इनकलाब जिंदाबाद हो रहा है, तो लोकतांत्रिक तरीके में विरोध करना आपका ये है, आप कर सकते हैं। लेकिन व्यवहारिक तौर पर मैं कहना चाहता हूं कि देखिए, व्यवहारिक तौर पर अभी आपको नोटिफिकेशन आर्मी के जो, जो, जो जिस तरह से सूचनाएं हैं उस तरह आने का इंतजार करना पड़ेगा, दूसरा ऑप्शन नहीं दिख रहा है। हमें भरोसा रखना पड़ेगा हमारे देश की सेना पर, हमें भरोसा रखना पड़ेगा अपनी सरकार पर, हमें भरोसा रखना पड़ेगा अपने तैयारी पर और समय का भी ख्याल रखना पड़ेगा। यही वास्तविकता है। इसे अगर आपने स्वीकार नहीं किया है तो ये समस्या जो है वो हम आप सभी लोगों के लिए परेशानी का सबब बनेगा। आप इसे स्वीकार करें। मैं बार-बार पहले भी कहता रहा हूं, आप वीडियो पहले वाले वीडियो में जाकर चौपाल में देखेंगे कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्हें समय नहीं रहा, ऐसे अभ्यर्थी जिनका समय आगे बढ़ गया है, अब वो एज कैटेगरी से बाहर हो गए हैं, उन्हें दो साल या तीन साल या छह साल का वो जो बैक उसको मिल जाएगा, ऐसी बात आने वाले समय में देखी जाएगी। लेकिन उन लोगों के लिए मैं बार-बार कहता रहा हूं कि अपने विकल्प की तलाश जरूर करते रहें। भारतीय सेना में बहाली अगर नहीं होती है या यहाँ पर वैकेंसी नहीं होती है अभी, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने जीवन में और कुछ नहीं कर सकते हैं। समाज हित के लिए, देश हित के लिए सैकड़ों बहुत सारे काम हैं जिसे आप करेंगे, उससे बेहतर पैसा भी कमाएंगे, अपने लोगों के मदद को भी करेंगे, समाज हित में भी रहेगा बात। तो इसको लेकर आप लोग अपनी अपनी तैयारी जरूर बनाएं। नई तैयारी नई उम्मीद के साथ हर लोग जब आगे बढ़ते हैं तो और कुछ बेहतर होता चला जाता है। तो ऐसे अभ्यर्थी इनका एज बढ़ गया है, उन्हें अब मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप लोग विकल्प को तैयार रखें, आने वाले समय का भी इंतजार करें। सी एग्जाम को लेकर जो लोग इंतजार कर रहे हैं, भैया उसके लिए तो बहुत ही दुख होता है। ऐसे बच्चे जो कि अब आर्मी में जा रहे थे, अब उनको नौकरी हो रही थी, अब वो देश सेवा में जा रहे थे, वर्दी लेने का सपना पूरा होने जा रहा था, अब वो अटक गए हैं। इसको लेकर तो मैं कुछ नहीं कहूँगा। या आपकी जो जो वेदना है ना, वो आप अपने दिल में रखेंगे। मैं यही आपके साथ शेयर कर पाऊँगा, इतना ही आप उसको दिल में रखें, समय आने दे, हो सकता है कि कुछ बेहतर होगा। लेकिन लेकिन मैं कहूँगा कि अभी इसके लिए कुछ कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। नई भर्ती, नई रैली या टीओडी की बात जहाँ तक है, वो भी समय के साथ इसका जवाब मिलेगा। हम सब देश की बेहतरी के लिए अपने अपने स्तर से जो प्रयास कर रहे हैं ना, उसे करते रहें। कई लोगों ने फ़ोन किया है कि सर आप ग्राउंड में जाएं या नहीं जाएं, तो देखिए ये यहाँ पर फिजिकल फिटनेस की बात होती है। ऐसा नहीं कि ग्राउंड में जाने के बाद आप वहाँ से ये बहुत कुछ कर, करेंगे या बहुत कुछ नहीं कर पाएंगे, ऐसी बात नहीं है। ग्राउंड में जाने के बाद भी जो समय आप देते हैं ना, उससे जो आप स्वस्थ आपको जो शरीर मिलता है, उसके आर्मी में जाने के अलावा भी बहुत सारा काम आप कर सकते हैं। तो इसीलिए ग्राउंड में जरूर जाएं। ऐसे बच्चे जिन्हें ओवर एज भी हो गया है ना, वो भी ग्राउंड में जाएं। मैं आपको यही कहूँगा, स्वास्थ्य लाभ के लिए जाएं। जब आप फिट रहेंगे तो आर्मी और सारी चीज़ों में भी आपको जाने का बेहतर मौका मिलेगा। Chaupal Samachar से जरूर जुड़ जाएं, मैं आपको कहना चाहूँगा। और ऐसे अभ्यर्थी, ऐसे जो, जो हमारे युवा हैं जो आर्मी में जाना चाहते हैं, उनके लिए स्पेशली मैं कहूँगा कि आप Chaupal Samachar से जुड़ जाइए। हम लोग नज़र बना कर रखे हैं, सूचनाएं आएगी हम आप तक शेयर करने का प्रयास करते ही रहेंगे। और जो भी सूचनाएं आप देखेंगे, ऑथेंटिक सूचनाएं हम आप तक पहुंचाते हैं, इसमें कहीं से कोई संशय नहीं हो सकता है। जो भी हमारी टीम है या जो भी हमारे लोग हैं, जो भी संपर्क में ये हैं, जो जिला प्रशासन है या जिस तरह से भी लोग हैं, Chaupal Samachar को जो पुख्ता खबर है वो हम लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं और हम लोग भी मिलकर समाज हित की खबर आप तक पहुंचाते हैं। तो आप लोग जुड़े रहें Chaupal Samachar से और भी लोगों को जोड़ने का प्रयास करें। इधर उधर की बहकावों में नहीं आए, दलालों से सावधान रहें। इस विकट परिस्थिति में भी लोगों के साथ ठगी की जा रही है और इसको लेकर अफवाहों से दूर रहें, ठग से दलालों से दूर रहें, अपनी मदद अपनी मेहनत पर भरोसा रखें, अपने परिवार के का भी ख्याल रखें। क्योंकि बहुत सारे जगह पर देखा गया है युवा हतोत्साहित हो रहे हैं और इसको लेकर बड़ी दुखद सारी सूचनाएं सब आती है। इन सब चीज़ों से दूर रहें। समय आएगा, बहुत बेहतर होगा, मैं महसूस करता हूँ। आने वाले समय में हम सब मिलकर इस देश की सेवा के लिए जो कुछ भी करेंगे ना, लोग उसे याद रखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नंबर को अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए और एक बार कहेंगे जय हिंद कहते हुए वंदे मातरम कि जय घोष के साथ अपने दिल को, अपने दिमाग को मजबूत करें और कहें कि हम लोग बहुत बेहतर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही है। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।